हाई गाईज वेल्कम बेक तो माई चानल मैं हूँ सुगम और विली चानल पर फिर से एक बर आपका स्वागत है तो अगें आज मैं बहुत ही अच्छा वेट लॉस को टॉपिक लेके आए हूँ लोग कुछ भी नहीं होने वाला है तो जिन लोगों के हॉर्मोन की वज़े से प्रॉब्लम होती है वेट बढ़ता है थायराइड, PCOD, PCOS या फिर किसी भी हॉर्मोन इंबालन्स की वज़े से आपका वज़न बढ़ा हुआ है तो सिर्फ इस एक कप टी से अगर दिन में आपने से एक कप ले लिया तो आब मानने सकते कि हॉर्मोन कि इतनी जल्दी अच्छे है निकि एक हफते में आपके फॉर्मोन बिल्कुल बैलस हो जिनको भी बेबी नहीं हो रहे हैं," तो बेबी भी बी होगा अगर आपको periods देर में आते हैं तो पीरीरॉट्स टाइमपी आएंगे अगर थंग को प्लोह होता है जिसे जिनको कमँद्याई बर्लैट की प्रोब्लम है जिसे जिनको कम प्लोह होता है diabetes बहुत अच्छा होने लगेगा इस्किन बहुत ब्लो करेगी बाल बहुत अच्छे होंगे नेस बहुत अच्छे होंगे और बहुत सारी चीजे ऐसी है जो आपको सही करेगा लेकिन आप continue उसे एक महीने तक लीजे और उसके बात फर्क देखिए कि आपका weight कि अच्छे से loss होता है और सारी चीजे कितनी balance होती है कि यह hormone imbalance को पूरी तरह से balance कर देगा 100% Ayurvedic है 100% natural है कुछ भी आपको मंगानी की जुरत नहीं है हर चीज घर में अवलेबल है तो time को waste नहीं करते हो और वीडियो की तरह बढ़ते हैं तो friends इस टी को बनाने के लिए आपको एक पान लेना है और पान में आपको जो आपका नॉर्मल घर का कप है आप उसमें कप भरके या देड़ कप आप इसमें पानी डाल दीजे और यह दिन में आप किसी टाइम भी टी ले सकते हैं कोई भी specific टाइम नहीं है और मैं इसमें बड़े वाले कप में आधा कप पानी डालूंगी क्योंकि मैंने अभी रिसेंटली अपने घर में हबिस्कस प्लावर का प्लांट लगाया हुआ है और जिसमें अभी छोटी-छोटी सी कलिया निकलना स्टार्ट हुई है वैसे मैं इधर उधर से हबिस्कस सबसे मैंने बोला हुआ है तो कोई ना कोई मुझे दे जाता है लेकिन अब मेरे प्लांट में भी गुड़हल के फूल निकलने वाले हैं तो अभी उसमें 6-7 कलिया निकली हुई है जिसको मैं यहां पर यूज कर रही हूँ और यह बोलते नहीं बहुत अच्छा लग रहा है मुझे मेरे प्लांट में भी हविस्कस फ्लाबर निकलने लगें वरना इधर दोर से मुझे लेना पड़ता था इसके बाद एक इंच लगबग आपको इसमें डाल चीनी की इस्टिक डालनी है जड़ आपकी टी में तीमे पहें में बहुत ध्याँ ब्लीज के अवास पत्लाबर यह रखन सुब्बे दुपहर शांत किसी टाइम भी आप इसे ले सकते हैं इसका लाब उठाइए और इसके बेनिफिट्स का भी खोब लाब उठाइए आप एक चीज में आपको बताना चाहूंगे कि जिन लोगों को भी है बिसकस या गुड़हल का फूल नहीं मिलता है जैसे कि मुझ अगर तीन-चाट जिन सरस में कलिया आ गई है और फूल निकलना स्टार्ट हो गए है क्योंकि मार्केट में भी आपको नहीं मिलेंगे गुड़हल के मिल जाएंगे गेंटे के मिल जाएंगे लेकिन गुड़हल के नहीं मिलते हैं इवन जब मैं बिंधिया चल गई थी तो आपने देखा होगा जो लोगे विंधिया चल में रहते हैं या वहाँ पे पूरह गुड़हल की फूलो की माला मिलती है मैं दस माला लेकिया थी अपने गर के लिए और अगर आपको भी कहीं बल्क में चीज मिल जाए तो अपलाईए उसको घर में धूप में नहीं कहीं भी में रखके अपने घर में स्टोर कर लिजे उसके बाद आप उसकी टी बीजे इस तरह से भी आप कर सकते हैं तो सारे solution I think मैंने देने की कोशिश की है अगर उसके बाद भी आपको कोई problem हो तो मुसे आप free हो के इस वीडियो के निचे पूछ सकते हैं मुझे mail कर सकते हैं sugam.om comment at the rate of gmail.com आप मुझे instagram पे भी follow कर सकते हैं जिसकी idea है sugam sunshine तो मिलते हूं बहुत ही जो देख नए वीडियो के साथ अगर वीडियो इंफोर्मेटिव लगाओ तो like कर दीजेगा चानल सब्सक्राइब कर लीजेगा तो तक की लिए bye bye